नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस खास कार्यक्रम stop kidney dialysis में, और मैं हूं आपके साथ नेहा सर्वेश शुक्ला। इस कार्यक्रम को देखते हुए आप लोगों को जो है तकरीबन चार साल हो गए हैं और आप लोग, मुझे लगता है कि क्योंकि काफ़ी सारे एपिसोड्स हम लोगों ने दिए हैं स्पेशली किडनी को लेकर, क्योंकि हमारे साथ एक ऐसे डॉक्टर यहाँ पर मौजूद होते हैं जिन्होंने आयुर्वेद के द्वारा लोगों की किडनी ठीक की है। हमारे पास बाकायदा प्रूफ के तौर पर हमेशा रिपोर्ट्स मौजूद होती हैं। आज भी हमारे पास काफ़ी रिपोर्ट्स मौजूद हैं जो आपको बताएंगी कि आयुर्वेद में इतना दम आज भी है कि वो आपकी हर बड़ी से बड़ी परेशानी का समाधान आपको दे देता है। हमारे साथ मौजूद हैं पूरी जानकारी देने के लिए आ, karma ayurveda संस्थान से fifth generation in Ayurveda doctor Puneet Dhawan. आइए इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, Thank you.
Kidney specialist हैं आप और बहुत सारे केसेस आपने ऐसे ऐसे सॉल्व किए हैं जिनको लेकर डॉक्टर्स ने भी हाथ खड़े कर दिए थे। खैर उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया कि लोगों को आपने एक नया जीवन दिया है। लेकिन मैं चाहूँगी कि जो लोग हमारे साथ बहुत हैवी तादाद में रोज़ाना जुड़ते हैं वो भी लगातार जाने अब एक बार फिर नए सिरे से कि आखिर किडनी की प्रॉब्लम शुरू से लेकर एंड तक जो प्रोसेस है पूरा वो कैसे चलता है। सबसे पहले आप मुझे बताएं कि पेशेंट या हम आम जनता, दर्शक ये कैसे जाने कि ये किडनी खराब के सिम्टम्स हो सकते हैं, बताएं।
जी देखिए, <clears throat> सिम्टम्स स्टार्टिंग में आते ही नहीं है, पेशेंट को पता नहीं चल पाता और जैसे जैसे उसे पता चलता है ट्रीटमेंट शुरू किया जाता है, क्योंकि एक साइलेंट चीज़ है किडनी, तो सिम्टम्स आने में टाइम लगता है। कई बार क्या होता है कि यूरिन में एल्ब्यूमिन जा रहा होता है तो पेशेंट जाता है टेस्ट कराने के लिए, उससे वहाँ पता चलता है इसकी किडनी जो है वो काम नहीं कर रही है। कई बार पैरों में स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाता है आ जाती है, पेशेंट जाता है टेस्ट कराता है, पता चलता है किडनी जो है वो काम नहीं कर रही है। कई बार ऐसे देखने को मिलता है कि पेन किलर्स खा लिए बड़ी संख्या में, आर्थराइटिस हुआ, घुटने में दर्द हुआ, पेन किलर्स खा लिए, पेन किलर्स खाने के कारण ही किडनी डैमेज हो जाती है, किडनी डैमेज के कारण और फिर धीरे धीरे उसका इलाज शुरू किया जाता है। कई बार ऐसे देखा जाता है आजकल यंग पेशेंट्स भी आ रहे हैं जो किडनी से पीड़ित हैं, किडनी की बीमारी से जो जूझ रहे हैं, उनका क्या होता है कि जिम में गए और सप्लीमेंट्स ले लिए, उस सप्लीमेंट्स में कई बार ऐसा देखा जाता है कि स्टेरॉइड्स होते हैं और उन स्टेरॉइड्स के कारण किडनी जो है वो उनकी डैमेज होती चली जाती है। तो ये चीज़ समझने वाली, ये चीज़ देखने वाली है। सिम्टम्स जो हैं वो आप अगर टाइमली इसको पहचानें और टाइमली ट्रीटमेंट शुरू कराएं तो बहुत बढ़िया इसमें रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं।
चलिए अगला सवाल मेरा ये है कि देखा जाता है कि क्रेटिनाइन लेवल 1.52 है, लेकिन जैसे ही व्यक्ति या जो पेशेंट है वो एलोपैथी में जाता है तो मतलब एलो ये क्रेटिनिन लेवल बढ़ना क्यों शुरू हो जाता है?
जी देखिए, जब पेशेंट को पता चलता है बीमारी का, देखा ऐसे जाता है कि <clears throat> अर्ली स्टेजेस में उसे पता चलता है, क्रेटिनिन जब होता है 1.5 या 2 के आसपास होता है, वो सबसे पहले जाता है डॉक्टर के पास, एलोपैथिक डॉक्टर उसे कहते हैं कि अब आप ये ट्रीटमेंट शुरू कर दीजिए, आपकी जो है वो सारी चीज़ें मेंटेन रहेंगी, आगे आपका जो किडनी का डिटोरिएशन है वो नहीं होगा। और देखा जाता है कि धीरे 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 करके उसका क्रेटिनिन बढ़ता चला जाता है और बढ़ने के बाद वो क्रेटिनिन जो हो जाता है वो सेवन एट आ जाता है। सेवन एट क्रेटिनिन आने के बाद उसे कहा जाता है कि इस तरीके से नहीं, अब आपको dialysis की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, अब आप dialysis शुरू करा लीजिए। वो बेचारा पेशेंट माइंड मेकअप करता है, सब करता है, dialysis शुरू कराता है। फिर उसे कहा जाता है कि dialysis अब आप लंबे समय तक नहीं करा सकते, इसके लिए आप आप ट्रांसप्लांट की तैयारी कीजिए। वो फिर पाँच दस लाख का अरेंजमेंट करता है, डॉक्टर्स के चक्कर काटता है और गवर्नमेंट की फॉर्मेलिटीज़ पूरी करता है, ट्रांसप्लांट डोनर को ढूंढता है और फिर ट्रांसप्लांट कराता है। फिर वहाँ जाके उसे पता चलता है कि ट्रांसप्लांट जो है वो आधा घंटा चला या पाँच साल चला, मैक्सिमम एज बताई गई है ट्रांसप्लांट की पाँच साल। कई बार देखा जाता है कि ओटी से बाहर आए और आधा घंटा भी जो है वो ट्रांसप्लांट नहीं चला। तो ट्रांसप्लांट की भी कोई लिमिट्स नहीं है, कितना चलेगा कितना नहीं चलेगा। और उसके अलावा उसके साथ साथ इम्यूनोसप्रेसिव मेडिसिन चलती हैं, जिस वजह से पेशेंट की इम्यूनिटी काफ़ी कम हो जाती है, उसे कई तरह की बीमारियां होने की संभावना रहती है, जैसे हेपेटाइटिस हो गया, टीबी हो गया, और प्रिकॉशंस जो लेने पड़ते हैं उससे अलग। ट्रांसप्लांट कराने के बाद भी छः महीने का समय लगता है पेशेंट को बेड से उठने में। हम तो फिर भी आपको कहते हैं कि एवरी थ्री मंथ्स आप टेस्ट कराइए, टेस्ट के अंदर आप देखिए कैसे कैसे चेंजेस आ रहे हैं। तो सारी प्रक्रिया समझिए कि क्रेटिनिन 1.52 7 8 आया, dialysis शुरू हुआ, ट्रांसप्लांट कराया। अब जब ट्रांसप्लांट फेल हो जाता है फिर क्या कराया जाता है? फिर पेशेंट को कहा जाता है कि अब आप दोबारा से dialysis कराइए, यानी कि आप dialysis से शुरू हुए, dialysis पर ही आ गए, ये तो एक कुचक्र बन गया, विशियस सर्कल बन गया, झूला चिकित्सा हो गई, सीसा हो गया कि आप यहाँ से शुरू हुए वहीं से आ गए दोबारा। तो ये चीज़ समझने वाली है, इस तरीके की चीज़ से बच के रहे। Dialysis अगर आप करा रहे हैं, dialysis कोई ट्रीटमेंट नहीं है, वो एक मेंटेनेंस का प्रोसीजर है।
कुल मिलाकर देखिए, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो टेक्निकल लैंग्वेज है वो आप ही समझ सकते हैं ज़्यादा, इसलिए टेक्निकल लैंग्वेज में हमें नहीं जाना है, हमें सिर्फ इतनी बात समझनी है कि आपकी किडनी ठीक हो सकती है। बहुत सीधी सी बात है, क्योंकि देखिए इंसानों को फ़ायदे से मतलब होता है, आपको चाहिए फ़ायदा, आप इन नंबर्स पे फ़ोन कीजिएगा। किडनी के आप पेशेंट हैं, आपका अपना कोई किडनी को लेकर परेशान है, किडनी श्रिंक हो गई है, किडनी फेल बता दिया गया है या किडनी आपकी dialysis पे है, किडनी ट्रांसप्लांट के लिए बोल दिया गया है, तो परेशानी बहुत ज़्यादा होती है। हम इस बात को समझते हैं, बस आप इन नंबर पे फ़ोन करें। हो सकता है कि ट्रांसप्लांट की नौबत ना आए, हो सकता है जो dialysis आपका लगातार हो रहा है वो रुक जाए, किडनी जो फेल बता दी गई है हो सकता है वो काम करना शुरू कर दे, क्योंकि देखिए जब ईश्वर का आशीर्वाद होता है तो कुछ भी चीज़ें संभव हो जाती हैं और आयुर्वेद इसमें आपकी बहुत मदद करता है। आप बस कॉल कीजिए, नंबर आपके सामने है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे, जैसे कि अभी हम जिक्र कर रहे थे किडनी श्रिंक होने का, किडनी फेल होने का, तो ये श्रिंक होने का रिलेशन क्या है फेल होने से, इन दोनों का बताएँ।
जी जी देखिए, पहले तो जो पेशेंट्स आने में सक्षम है वो आके मिल लीजिए, रिपोर्ट्स ले आइए, सारी चीज़ें करा के ले आइए। और जो पेशेंट्स नहीं आ सकते हैं वो हमें ईमेल के द्वारा रिपोर्ट भेज सकते हैं या हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। उनको देखने के बाद हम उन्हें मेडिसिन जो हैं उनको भिजवा देंगे। इस तरीके से होगा। अब जो प्रश्न है कि किडनी श्रिंक हो जाती है और किडनी जो है वो फेल हो जाती है, इनके बीच में संबंध क्या है? देखिए, किडनी जो है वो देखा जाता है कि इनके बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। कितने ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनकी किडनी फेल भी होती है और किडनी श्रिंक भी होती है, लेकिन उन दोनों ही केसेस में उनका जीएफआर जो है वो इम्प्रूव हो रहा है। किडनी फेल भी है, श्रिंक भी है, लेकिन जीएफआर रेगुलर बढ़ता चला जा रहा है। और कितने ही ऐसे पेशेंट्स हैं जिनका जो है जीएफआर जो है वो कम है, क्रेटिनाइन यूरिया यानी कि बढ़ा हुआ है और किडनी जो है वो साइज उनका नॉर्मल है। और कितने ऐसे पेशेंट्स हैं जिनकी किडनी का साइज तो श्रिंक है लेकिन यूरिया क्रेटिनाइन बढ़ा हुआ है, जीएफआर कॉम्प्रोमाइज्ड है, कम है। तो इन सब चीज़ों का कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। ये ज़रूर है कि अगर किडनी श्रिंक है तो जहां उसे एक लीटर छानना था वो आधा लीटर छानेगी, लेकिन ये मतलब नहीं है कि किडनी फेल हो जाएगी, उसका डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, लेकिन चांसेस थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं उस केस में। ये चीज़ समझने वाली।
चलिए अगला सवाल मेरा ये है कि बार बार dialysis के लिए जो जाना पड़ता है ये बड़ी प्रॉब्लम वाला, वाली बात हो जाती है, तो इसका सोल्यूशन क्या है?
जी देखिए, dialysis आप पेशेंट बीमार होता है वो हॉस्पिटल जाता है ठीक होने के लिए, वहाँ उसे जाके पता चलता है उसे परमानेंटली जाना है, हफ्ते में तीन बार दो बार dialysis कराना है, रेगुलर रूटीन चेकअप कराने है, वो रेगुलर वहीं जाता जाता है, रेगुलर उसी चक्कर में फंसता चला जाता है। लेकिन हमारे यहाँ क्या होगा, अगर आप जिनका dialysis शुरू नहीं हुआ है वो तो आप आ ही जाइए, बस आप ट्रीटमेंट शुरू कीजिए, आप जैसे जैसे चेंजेस आएंगे जीएफआर में आपको रिजल्ट्स नज़र आते जाएंगे। और जिनका dialysis शुरू हो चुका है, यानी कि जिनका हफ्ते में दो बार dialysis चल रहा है वो भी आएंगे, और जिनका नहीं चल रहा उन सभी का एक जीएफआर टेस्ट कराया जाएगा कि आपकी किडनी अभी कितना फिल्टर कर रही है, रीनल स्कैन डीटीपीए कराया जाएगा और फिर उसको रिपीट कराया जाएगा थ्री मंथ्स के बाद। जैसे जैसे किडनी का फिल्टरेशन इंप्रूव होगा आपको चेंजेस इंप्रूवमेंट्स नज़र आते जाएंगे, कैसे कैसे आ रहे हैं, फिजिकल लेवल पर भी आएंगे और मेडिकल रिपोर्ट्स में भी चेंजेस नज़र आएंगे। तो जीएफआर जो है जब वो 25 ml पर मिनट के आसपास आ जाएगा, प्रोटोकॉल तो ये कहता है कि 25 ml पर मिनट अगर आपकी किडनी फिल्टर कर रही है तो उस केस में आपको dialysis की आवश्यकता नहीं है। लेकिन मैंने जो अपनी ओपीडी में देखा है वो ये देखा है कि अगर आपकी किडनी जो है वो 15 एमएल पर मिनट भी फिल्टर कर रही है तो भी आपको dialysis की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ये चीज़ समझने वाली है। तो जब आप आएंगे आपका एक टेस्ट होगा, देखा जाएगा कि आपको dialysis की रिक्वायरमेंट है कि नहीं है, और फिर धीरे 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 करके जिनका dialysis चल रहा है हफ्ते में दो बार उसको रिड्यूस किया जाएगा। पंद्रह दिन में तीन बार, पंद्रह दिन में दो दो बार, इस तरीके से, फिर पंद्रह दिन में एक बार, और फिर धीरे धीरे करके उसे बंद किया जाएगा। और ये सब होगा मेडिकल रिपोर्ट्स के आधार पर होगा। फिर वो रिपोर्ट्स आप मुझे दिखाइए या किसी और डॉक्टर को दिखाइए या दुनिया में किसी को दिखाइए, उसने भी वही करना है, मैंने भी वही करना है। इस तरीके से ट्रीटमेंट होगा।
चलिए, अभी मतलब आप कह रहे हो कि dialysis धीरे-धीरे जो है कम होना शुरू हो जाता है। अब आप मुझे एक बात बताएं कि अ, ऐसी स्थिति कब आती है, वो स्टेज कौन सी होती है जिस पर आकर dialysis से हम नमस्ते कर देते हैं?
वही मैंने बताया, जैसे जैसे जीएफआर इंप्रूव होगा, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, जीएफआर होता है कि किडनी आपकी कितना फिल्टर कर रही है, किडनी आपकी कितना छान रही है एक मिनट में। जैसे ही वो पंद्रह एमएल आ जाएगा तो dialysis जो है वो बंद हो जाएगा, dialysis की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। और ये सब मेडिकल रिपोर्ट्स के आधार पर होगा, जैसे होगा चेंजेस आएंगे, इस तरीके से होगा।
चलिए सर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे थे किडनी को लेकर, तो बात इसमें एक आती है ट्रांसप्लांट की। जब ये कह दिया जाता है कि जो ट्रांसप्लांट का आपका नंबर आ गया है, ये अ, कब कहा जाता है?
जी देखिए, ऐसा कहा जाता है कि ट्रांसप्लांट का आपका नंबर आ गया है। अगर आपके पास पाँच दस लाख का अरेंजमेंट है, डोनर किडनी का अरेंजमेंट है, तो ट्रांसप्लांट का नंबर तो आपका आया हुआ है। जल्दी करते हैं, जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी कॉमन सेंस लगाइए। आज हमने वैज्ञानिक आधार पर यह सिद्ध कर दिया है कि किडनी का फंक्शन जो है वो रिवाइव किया जा सकता है अगर आप सारी चीज़ें ए टू जेड फॉलो करें, जैसे जैसे आपको गाइडलाइंस बताई जाए, जैसे जैसे आपको समझाया जाए, तो आपको डेफिनेटली रिजल्ट्स नज़र आएंगे कैसे कैसे आ रहे हैं, जीएफआर आपका कैसे कैसे बढ़ रहा है। क्योंकि हमारा जो मेडिसिन का काम होगा वो होगा रूट कॉज पर होगा, वो होगा नींव पर होगा। और जैसे ही रूट कॉज पर काम करना शुरू होगा, किडनी का फंक्शन रिवाइव होना शुरू होगा, आपको नजर आने शुरू हो जाएंगे चेंजेस कैसे आ रहे हैं। हमारे यहाँ पे जो ट्रीटमेंट दिया जाएगा वो जीएफआर के लिए दिया जाएगा। एलोपैथी में जो आप ट्रीटमेंट लेते हैं वो आयरन, कैल्शियम, डाइट और लेसिक्स, डायूरेटिक लेते हैं। ये सब जनरल सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है। अगर आपका कैल्शियम कम है तो कैल्शियम हो जाएगा, हीमोग्लोबिन कम है तो इंजेक्शन शुरू हो जाएंगे, अगर आपका यूरिन नहीं आ रहा तो लेसिक्स डाइटर शुरू हो जाएगी, जो फिर किडनी को डैमेज करती है, फिर किडनी को नुकसान पहुंचाती है। अब मैं आपको कुछ रिपोर्ट्स दिखाना चाहूँगा और रिपोर्ट्स के माध्यम से आपको समझाना चाहूँगा जो पेशेंट्स हमारे पास आए उनको कैसे कैसे फ़ायदा हुआ। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये रिपोर्ट्स सभी अलग-अलग लैब्स की हैं और अलग-अलग जगह की हैं, कैसे कैसे हर जगह के पेशेंट आए और सभी को फ़ायदा हुआ।
जी, तो ये है एक रिपोर्ट। ये पेशेंट आए थे मेरे पास, ये कश्मीर की रिपोर्ट है। ये आए थे, इनका क्रेटिनिन जो था वो 10.09 था जब ये आए। इन्होंने ट्रीटमेंट शुरू कराया, इनको इस टाइम पे dialysis बोल दिया गया था। फिर इनका जो क्रेटिनिन हो गया घट के एक महीने बाद 8.4 हो गया, और उसके बाद इन्होंने दोबारा से शुरू करा, इन्होंने फिर इनका क्रेटिनिन हो गया 7.7 एक महीने के बाद। और फिर नेक्स्ट मंथ इन्होंने दोबारा रिपोर्ट कराई। ये कश्मीर की रिपोर्ट्स हैं, उन्होंने वहीं से रिपोर्ट्स कराई हैं सारी। क्रेटिनिन हो गया 5.7, 5.7 क्रेटिनिन हो गया, 3 मंथ्स के अंडर हो गया, और अभी इनका ट्रीटमेंट चल रहा है, यानी कि ये dialysis के प्रोटोकॉल से बाहर आ गए, dialysis की इनको रिक्वायरमेंट अभी नहीं हुई। एक और रिपोर्ट्स आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, ये है, ये पेशेंट दिल्ली के पेशेंट हैं ये, और ये आए थे मेरे पास। इनका जो क्रेटिनिन था वो था 3.54, इनका क्रेटिनिन घट के हो गया 2 पॉइंट। जिनका क्रेटिनिन 3 4 5 है, dialysis शुरू नहीं हुआ, वो तो बस जल्दी से ट्रीटमेंट शुरू कर दीजिए, देर मत कीजिए और रेगुलर सारी चीज़ें फॉलो कीजिए। और जिनका dialysis शुरू हो गया वो भी निराश और हताश ना होए, क्योंकि सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि dialysis शुरू हो गया, पेशेंट वैसे ही उसकी जो विल पावर है वो कम हो जाती, सारी चीज़ें कम हो जाती, क्योंकि उसे बताया जाता है कि इसका कोई इलाज ही नहीं है। जबकि कहना ऐसा चाहिए कि एलोपैथी में इसका इलाज नहीं है। आज हमने वैज्ञानिक आधार पर सिद्ध कर दिया है कि किडनी का फंक्शन रिवाइव किया जा सकता है। और कुछ रिपोर्ट्स आपसे शेयर करूंगा। ये लाल पैथ की रिपोर्ट्स हैं। ये पेशेंट आए थे, इनका क्रेटिनिन जो था वो 7.6 था, इन्होंने ट्रीटमेंट कंटिन्यू करा, क्रेटिनिन घट के हो गया 5.3, रेगुलर इन्होंने करा। अब एक आधी महीना हुआ इनका ट्रीटमेंट चल रहा है। और एक जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा था अभी, जीएफआर, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, वो कैसे कैसे इंप्रूव होता है उसका मैं आपको दिखाऊंगा रिपोर्ट। ये जीएफआर है, बीएल के हॉस्पिटल की रिपोर्ट है। पेशेंट आए थे, इनका जीएफआर था 26.9। क्योंकि ये पेशेंट जो थे ये डिफेंस में थे, तो इन्होंने नेक्स्ट रिपोर्ट कराई है, वो डिफेंस की लैब से कराई है, और वहाँ पे इनका जीएफआर आया है 38.6, यानी कि इनका जीएफआर जो है वो बढ़ के ना केवल ये dialysis के प्रोटोकॉल से बाहर आ गए, बल्कि इनकी जो लाइफस्टाइल थी और सारी चीज़ें थी वो नॉर्मल होती चली जा रही हैं। अब मैं आपको एक और रिपोर्ट शेयर करूंगा आपसे। इसके अंदर ये राम मनोहर लोहिया की रिपोर्ट्स हैं। क्रेटिनिन था 7.9, 7.9 क्रेटिनिन था जब पेशेंट आए थे। उसके बाद इन्होंने शुरू करा, इनका क्रेटिनिन घट के हो गया 3.35। दो महीने की मेडिसिन ली, दो महीने बाद आ गए और दो महीने बाद रिपोर्ट दिखा रहे हैं मुझे, क्योंकि जनरली जो पेशेंट्स आते हैं उनको हमारा होता है कि टू टू थ्री मंथ्स के बाद वो रिपीट विजिट करते हैं। तो अभी इनका सबका रेगुलर चल रहा है ट्रीटमेंट। और अभी जो है ये ये एक पेशेंट है, ये बिहार की रिपोर्ट्स हैं। क्रेटिनिन जो इनका था थर्टीन था जब ये मेरे पास आए थे।
थर्टीन क्रेटिनाइन के साथ ही आए। उसके बाद घट के हो गया सेवन पॉइंट नाइन, फिर रिपीट विजिट करी इन्होंने, फिर इनका क्रेटिनाइन घट के हो गया फोर पॉइंट एट और फिर इनका क्रेटिनाइन घट के हो गया वन पॉइंट थ्री एट। सारी रिपोर्ट्स बिहार की हैं, उन्होंने वहीं से कराई हैं। नॉर्मल की रेंज में क्रेटिनाइन इनका आ गया है और इनको रेगुलर चेंजेस आए हैं, रेगुलर इंप्रूवमेंट आई है। तो ये रिपोर्ट्स के सब ये रिपोर्ट्स अलग अलग जगह की अलग अलग लैब्स की हैं, रिपोर्ट्स बता रही हैं हमारे से ज़्यादा तो कैसे कैसे इंप्रूवमेंट्स आती हैं।
बिल्कुल सही बात है और इसीलिए हम रिपोर्ट्स के साथ बात करते हैं क्योंकि आजकल इंसान भी काफ़ी स्मार्ट हो गए हैं, काफ़ी समझदार हो गए हैं, क्योंकि उनको भी चाहिए कि भैया हमें प्रूफ दिखाओ, हमें रिपोर्ट दिखाओ।
जी जी जी
तो इसीलिए रिपोर्ट्स के साथ दर्शकों हम यहाँ पर हाजिर होते हैं। और अगर मान लीजिए कि मन में फिर भी कुछ है जो सवाल आपके जो चल रहे हैं, उन सवालों के जवाबी नंबर आपको देंगे, बस आप फ़ोन कीजिएगा। डॉक्टर पुनीत धवन से आप लोग पर्सनली आकर मिलें, पूरी जानकारी लें, अपनी रिपोर्ट्स लेकर भी आप लोग आ सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आप दूर रहते हैं, किसी वजह से नहीं आ पाते हैं, तो आप अपने रिपोर्ट्स को ईमेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और पूरी जानकारी फ़ोन पर आप प्राप्त कर सकते हैं अपने घर बैठे। तो आप इन नंबर पे फ़ोन करके पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन ले लें। आप ठीक हो सकते हैं अगर आप किडनी के पेशेंट हैं, किडनी की प्रॉब्लम अगर आपको है, किडनी ट्रांसप्लांट के लिए बोल दिया है, किडनी श्रिंक हो गई है, kidney dialysis पर है या किडनी में कोई भी प्रॉब्लम है, तो वो आयुर्वेदिक पद्धति के द्वारा ठीक हो सकती है। रिपोर्ट्स आपके सामने है भाई, जो चीख चीख के चिल्ला रही हैं कि हाँ किडनी के पेशेंट ठीक हो रहे हैं। बस आपको फोन लगातार करना होगा, जिसके लिए सारी डिटेल्स हैं इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर। हमारे पास अब अगला सवाल, आपने बताया था कि साइंटिफिकली भी ये प्रूफ हो गया है कि किडनी रिवाइवल के चांसेस हैं, तो कितने परसेंट चांसेस होते हैं किडनी रिवाइवल के?
जी देखिए, जब पेशेंट आते हैं तो उनका टेस्ट कराया जाएगा, कितना उनका जी एफ आर है वो देखा जाएगा। 80 टू 90 परसेंट केसेस में किडनी रिवाइव करती है। सारी चीज़ें अगर पेशेंट फॉलो करता है तो डेफिनेटली उसको रिजल्ट चेंजेस नज़र आने शुरू हो जाते हैं। देखिए, किडनी की जो स्टेजेस हैं ये एक आपके थर्मामीटर की तरह है। जितना ज़्यादा बुखार होगा उतना ज़्यादा टाइम लगेगा उतरने में। जितना अगर आप पांचवी सीढ़ी पे खड़े हैं तो नीचे उतरने में ज़्यादा टाइम लगेगा, पहली सीढ़ी पे खड़े हैं नीचे उतरने में कम टाइम लगेगा। इसी तरीके से किडनी की पांच स्टेजेस हैं, C K D one two three four five. जितना जल्दी ट्रीटमेंट शुरू होगा उतना जल्दी उसका रिवाइवल का सिस्टम जो है वो शुरू हो जाएगा। इस तरीके से समझने वाले, जिस तरह से बुखार को हम देखते हैं थर्मामीटर से, उसी तरीके से किडनी के फंक्शन को हम देखेंगे रीनल स्कैन डी टी पी ए से। वो आप रेगुलर कराते रहिएगा, रेगुलर थ्री मंथ्स के उस पर आप अंतराल में डी टी पी ए टेस्ट कराइएगा, चेंजेस आपको विजिबल आना लग जाएंगे, कैसे कैसे आ रहे हैं, रिवाइवल कैसे कैसे हो रहा है आपको नज़र आएगा। और सारी चीज़ें रेगुलर फॉलो कीजिए, जैसे आपको गाइड किया जाएगा, हमारी टीम ऑफ डॉक्टर्स आपको गाइड करेंगे, वो रेगुलर आप कीजिएगा।
चलिए अब आगे ये भी बात आती है, ये भी सवाल होता है कि जो लोग किडनी के पेशेंट हैं, जिनकी किडनी ख़राब हो गई है, तो लास्ट किस स्टेज, वो कौन सी स्टेज होती है जिस पर आप लोग ट्रीटमेंट देते हैं?
जी देखिए, ट्रीटमेंट मैंने जैसा बताया पांच सीढ़ियाँ हैं। अगर आप पहली सीढ़ी पे खड़े हैं, आप ट्रीटमेंट शुरू करते हैं, समय कम लगेगा नॉर्मल होने में। पांचवी सीढ़ी पे खड़े हैं, ट्रीटमेंट शुरू कर रहे हैं, टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा, स्टेप बाय स्टेप होगा, लेकिन आपको रिजल्ट ज़रूर आएगा, जीएफआर इंप्रूव करेगा। अगर ऐसा देखा जाता है कि कई लोग कहते हैं जी हमारा तो क्रेटिनाइन है इतना, देखा जाता है क्रेटिनाइन कई बार होता है पाँच और कई बार होता है दस। जीएफआर पेशेंट का देखा जाता है कितना होना चाहिए, जीएफआर कैसे कैसे इंप्रूव कर रहा है। जीएफआर हो सकता है दोनों ही केसेस में उसका 25 एम एल पर, पर मिनट हो, उसको डायलिसिस की रिक्वायरमेंट ही ना हो। तो जैसे जैसे जीएफआर इंप्रूव करेगा, सारी चीज़ों में आपको मेडिकल रिपोर्ट्स में भी इम्प्रूवमेंट चेंजेस विजिबल होंगे, कैसे कैसे आ रहे हैं।
हम्म, तो ये सारे फॉर्मूले हैं जिनको आप लोग हाँ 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 ज़रूर ज़रूर।
और जीएफआर कुछ पेशेंट, कुछ लोगों को होगा कि जीएफआर होता क्या है, तो उसके बारे में भी बात कर लें। जीएफआर देखिए क्या है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, यानी कि ग्लोमेरुलाई वो कैपिलरीज हैं जो फिल्टरेशन का काम कर रही हैं। तो जैसे जैसे हमारी किडनी में एक छन्नी की तरह है, कितना फिल्टर हो रहा है, एक मिनट के अंदर किडनी कितना फिल्टर कर रही है, उसे हम जीएफआर कहते हैं। दूसरी चीज़ जो मैंने कई बार बोली, क्रेटिनाइन। क्रेटिनाइन होता है हमारी जो मसल्स रिलीज करती हैं उसे क्रेटिनाइन फॉस्फेट होता है, उसका जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो क्रेटिनाइन होता है। किडनी उसे रेगुलर फिल्टर करती है, हमारे जैसे जैसे नॉर्मल किडनी उसे रेगुलर फिल्टर करेगी, जैसे किडनी का फंक्शन कम होता है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। तो एक टॉक्सिन का नाम है क्रेटिनाइन हो गया, यूरिया हो गया, किडनी का फंक्शन इंप्रूव होगा, जीएफआर इंप्रूव होगा, सब चीज़ों में इंप्रूवमेंट्स नजर आएंगी।
हम्म, और इम्प्रूवमेंट होंगी आप लोगों की आंखों के सामने, क्योंकि रिपोर्ट्स आप आज अपनी करा लीजिएगा और आप इन नंबर्स पे फ़ोन करें, आप पूरा ट्रीटमेंट लीजिएगा और फिर आप एक डेढ़ महीने बाद फिर रिपोर्ट कराइएगा। रिपोर्ट का नज़ारा आपकी आंखों के सामने खुद होगा कि कितना ज़्यादा, कितना जल्दी आप लोगों को लाभ मिल रहा है। लेकिन फ़ोन आपको करना होगा पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए। तो किडनी को लेकर जो भी प्रॉब्लम है, kidney dialysis पर है, ट्रांसप्लांट के लिए बोल दिया गया है, किडनी श्रिंक हो रही है, या डॉक्टर ने बोल दिया कि आपकी किडनी फेल हो गई है, तो मैं चाहूँगी कि एक बार आप इन नंबर पे फ़ोन करके एडवाइस ज़रूर ले लें। एडवाइस लेने में कुछ नहीं जा रहा है, आप आइए, मिलिए डॉक्टर पुनीत धवन, आप सीधे आप इनसे बात करें, पूरी जानकारी आपको देंगे। अगर मान लीजिए कुछ लोग कहते हैं कि जी हम तो बहुत दूर रहते हैं, आप क्या करें, आने जाने में इतना टाइम लग जाता है, हमारे पास इतना वक्त ही नहीं है, तो जो लोग दूर रहते हैं उनके लिए डॉक्टर पुनीत धवन ने सुविधा रखी हुई है कि फ़ोन के थ्रू आप लोग जुड़कर पूरी पूरी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको कॉल करना होगा, क्योंकि ये नंबर ही आपके हर सवाल का जवाब आपको देंगे। अच्छा सर, यहाँ पर जो मेरा अगला सवाल है वो ये है कि किडनी ट्रांसप्लांट की जो नौबत।